नमस्ते, मैं हूं Payal Rohatgi. आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूं कुछ और on the Aryan Khan case, the drug bust raid that happened at Cordelia Cruises, जिसकी वजह से Aryan Khan को गिरफ्तार कर दिया गया। Aryan Khan की बेल रिजेक्ट कर दी गई है। Even though there was no drug found on him, there was no drug found in his bag and nor was he arrested when he was consuming drugs. मगर Aryan Khan की बेल रद्द कर दी गई है अभी तक। Aryan Khan आ, की इंट्रोगेशन में नहीं बल्कि एक और बंदे की इंट्रोगेशन में जिनका नाम है Achit Kumar, नाम आया है फिल्म प्रोड्यूसर Imtiaz Khatri का। Imtiaz Khatri is a very colourful person, हम सबको उनके बारे में पता है जो Bollywood से जुड़े हुए हैं। Now Imtiaz Khatri is close to the Khan family. Imtiaz Khatri had been dating Sushmita Sen and Jacqueline Fernandez at one point of his life, and Imtiaz Khatri के ऑफिस और घर पर रेड डाली है एनसीबी ने। Imtiaz Khatri को एनसीबी ने ऑफिस पे भी बुलाया है। अब Imtiaz Khatri के साथ पूछताछ करके क्या you know revelations होने वाली हैं ये तो समय बताएगा, but we all know that Imtiaz Khatri has connections. अब मैं सिर्फ बात इतना करना चाहती हूं about an revelation that has been made by N C P के Nawab Malik. N C P के Nawab Malik का कहना है एनसीबी ने आठ से दस लोगों को डिटेन नहीं किया था, कुल ग्यारह लोगों को डिटेन किया था और जो तीन लोग हैं जिनको डिटेन करने के बाद छोड़ दिया गया था वो तीन लोगों के नाम है ऋषभ सचदेव, प्रतीक गाबा एंड अमीर फर्नीचर वाला। ये नाम सुनाई दिए गए और बोले गए in a court hearing and that is how he came to know about it. अब नवाब मलिक जी का कहना है कि बीजेपी के Mohit Kamboj got his brother in law Rishabh Sachdev free from the clutches of N C B, ऐसा नवाब मलिक का कहना है। साथ साथ में उनका यह भी कहना है the two people who invited Aryan Khan were Pratik Gaba and Amir Furniture Wala and they were let off later. The entire raid is fake, ऐसा एनसीपी के लीडर नवाब मलिक का कहना है। मैं तो सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूं कि ड्रग्स भारत में कंज्यूम होता है, ड्रग्स का बहुत बड़ा कंसाइनमेंट गुजरात के अदानी मुंद्रा पोर्ट से मिला, उसके ऊपर भी हमको इंफॉर्मेशन चाहिए कि किसने इतना बड़ा कंसाइनमेंट का ऑर्डर दिया। वो चेन्नई कपल ऑर्डर नहीं दे सकते थे, वो Chennai couple were intermediary factor transferring the consignment from Afghanistan to some place in India. अब भारत के युवा पीढ़ी को ड्रग्स मेनेस से बचाने के लिए इस युवा पीढ़ी को आपको बोलना चाहिए to get inspired by soldiers, army officers, because ये लोग अगर Bollywood के सुपरस्टार्स को अपना इंस्पिरेशन बनाते हैं, वो Bollywood के सुपरस्टार्स जो दिन में फिट इंडिया कैंपेन को प्रमोट करते हैं और रात को खुद ड्रग्स का कंजप्शन करते हैं, then that is wrong and that is setting a wrong example. The नौजवान पीढ़ी of Bharat needs to be inspired by soldiers, army officers, not by Bollywood superstars, because Bollywood के अंदर drugs है। बट हाँ, Aryan Khan के साथ जाती हो रही है। Aryan Khan के पास drugs नहीं था, Aryan Khan drugs कंज्यूम नहीं कर रहे थे। Aryan Khan को अभी तक जेल में रखा गया है और उसे बेल नहीं मिली है। Is a very sad update on this whole case. But yes, ये केस से बहुत सारे लिंक्स मिलेंगे जहां पर हमें पता चलेगा कि एक्चुअली कौन कौन Bollywood के अंदर drugs का सेवन करता है। नमस्ते, जय हिंद।